स्थार्ट जैस्री कृष्णा राधे लाधे किसी भी तरह का तंत्र मंत्र असर नहीं करता तो चलिए जानते हैं विस्तार से से हल्दी का पौधा अगर घर में आप लगाए तो निगेटिव एनरजी आती ही नहीं इस पौधे को घर में गमले में जरूर लगाये गर में मिट्टी यह तो वहां भी लगा सकते हैं अनार का घर के मुख्य दरवाजे के सामने लगा है यह पॉदा घर में लगाने से कर्ज कभी परेसान नहीं करता घर में सुक्सम्रिद्दी आती है स्वास्त की मुश्किलें परेसान नहीं करती अपरा जीता जिसको हम कृष्ण कांता कहते हैं इसका बेल जिसमें ब्लू कलर का जिसके घर में हो उसके घर में मान समान दिन दूनी राच चोगोनी बढ़ता चला जाता है बस ध्यान में ये रखना है कि आपके घर से उचा ना हो जाए ये फिर वास्तु दोस्त देगा तुलसी का पौधा वैसे तो हिंदू धर में हर किसी के घर में होता है और ये लक्ष्मी का स्वरूप माना जाता है लेकिन जब भी तुलसी का पौधा लगाएं अपने घर में पूरब उत्तर दिसा में लगाएं दक्षिन दिसा में भूल कर भी ना लगाएं वरनाफ फाइ आपके जीवन में परिसानिया लाता है क्योंकि आपके बच्चे तरक्की नहीं कर पाते इसलिए फल वाले पौधे तो भूल कर भी ना लगा इस पेड़ के पास ऐसे पेड़ लगाएं जो सूब हो जैसे की नारियल नीम असोक यह पौधे लगाएं बेल वाले पौधे लताओ रखेगा और नीचे भी ना जाना चाहिए यानि कि उपर की और चड़ते वे तो हो पर बहुत बड़ा ना हो जाएं अब देखिए यहां पर असोक का पौधा अगर आपके घर में है तो आपके घर के बच्चों का बुद्धी तेज होगा पैसा आता रहेगा और इसके साथ आउले का पौधा घर में लगाने से बिमारिया नहीं आती है दूसरी तरफ जो बरगत का पीपल का पेड़ होता है भले ही पवित्र पेड़ है लेकिन घर की आसपर ना हो तो अच्छा है वड़ना वास्तु दोस्त पैदा करता है जिस घर में गेंदा होता है उस घर का लोग सौक से लगाते हैं कांटे वाले पौधे हमेशा बुरा ही करता है क्योंकि इसको अच्छा नहीं माना जाता है और यहां तक की बौनसाई प्लांट जिसको हम बौना पौधा कहते हैं नहीं लगाना चाहिए आपकी तरकी को रोग देगा बंस्वृदी नहीं होगी तो आपके घर के लोगों के ऊपर ना तो तंद्र क्रियाय असर करेगी ना जीवन में परिसानिया आएंगी ना ही किसी तरह का कोई दूस्मनों का भय होगा नहीं है तो जरूर लगाए फिलाल आपसे विदा लेंगे जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सबस्क्राइब करें अपरों से सेयर करें और कमेंट में हर हर महाँ देए